Hello learners, welcome to channel. तो जैसा कि आपको पता है कि ए के टी यू के Odd semester 2022-23 के Phase 1 के एग्जामिनेशन के लिए फाइनल डेट शीट जारी कर दी गई। तो 4 जनवरी 2023 से 25 जनवरी 2023 के बीच में Phase 1 के एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जा रहे हैं। फर्स्ट सेमेस्टर और बीटेक, बीफार्म और एमबीए थर्ड सेमेस्टर को छोड़कर बाकी सभी सेमेस्टर के जो एग्जामिनेशन है Odd semester के वो 4 जनवरी 2023 से 25 जनवरी 2023 के बीच में कंडक्ट कराए जाएंगे। तो जिसके लिए detained student की डिटेल्स जो है वो यूनिवर्सिटी ने मांगी है सभी कॉलेजेस से। तो डिटेन्ड यानी कि रोक देना। तो बहुत सारे कॉलेजेस में क्या होता है कि अटेंडेंस कम होती है, 75% अटेंडेंस नहीं है, या फिर आपने फीस नहीं दी है, या फिर आपने कुछ मिसबिहेव किया कॉलेज में, तो उसके केस पे जो कॉलेजेस हैं वो आपको डिटेन कर सकते हैं एग्जामिनेशन देने से। तो उस कॉलेजेस से यूनिवर्सिटी ने जो है 30 जनवरी 2022 को शाम को 5 बजे तक ईआरपी लॉगिन के जरिए, कॉलेज को अपने ईआरपी लॉगिन के जरिए detained student की लिस्ट यूनिवर्सिटी को भेजनी होगी। तो आप सभी लोग अपना ये कंफर्म कर लीजिए कि आपको कहीं, अ, फीस की वजह से या फिर अटेंडेंस कम होने की वजह से डिटेन तो नहीं किया जा रहा है। तो कॉलेज में एक बार आप ज़रूर अपना चेक कर लें, क्योंकि अगर अटेंडेंस कम होने पे या फिर फीस की वजह से आपको डिटेन कर दिया जाता है, फिर मिसबिहेव की वजह से डिटेन कर दिया जाता है, तो उस केस में फिर आप जो है इस सेमेस्टर का एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे। और अगर आप इस सेमेस्टर का एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे तो आपका कहीं ना कहीं एक साल जो है आपका गैप हो जाएगा, एक साल आपको जो है नुकसान उठाना पड़ जाएगा। तो इस चीज़ को आप कंफर्म कर लें। Wish you all the best, keep watching.